आज शेयर बाजार में कुछ मिला जुला कारोबार देखने को मिला, निफ्टी माइनस में और बैंक निफ्टी प्लस में बंद हुआ। जैसा कि मैंने कल बताया था, निफ्टी के लिए आपको निफ्टी में एक ट्रैप देखने को मिल सकता है, वैसा ही हुआ, फंस मत जाना, ये वीडियो डाली थी अगर आपने नोटिस किया हो। और उसी के आसपास से निफ्टी में एक हमें ट्रैप देखने को मिला, वहीं पे गैप अप ओपन हुआ और वहीं से एक 50-60 पॉइंट का एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला, बल्कि 70 पॉइंट का फॉल देखने को मिला। और फिर यहाँ गया, फिर देखो वहीं से एक दोबारा रेसिस्टेंस मिला। रीजन यह था, ये डेली चार्ट का बहुत स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, जिसकी वजह से ये हाई ब्रेक हुआ प्रीवियस डे का, उसके बाद हाई ब्रेक होने के बाद ऊपर गया, ट्रैप मिला, फिर वहीं से फॉल देखने को मिला। अब कल के लिए प्रेडिक्शन कर लेते हैं मार्केट की क्या डायरेक्शन हो सकती है। मैंने एक लोअर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है चार्ट्स पे, आप ध्यान से देखो, और ये ट्रेंड लाइन लगातार इस प्राइस का सपोर्ट लेके प्राइस उठ रहा है निफ्टी पे। निफ्टी फ्यूचर अभी जो क्लोज हुआ, लगभग ये क्लोजिंग दी है इसने 18,355 रुपए की मई फ्यूचर। लेवल्स आप नोट कर लीजिए, फिर बैंक निफ्टी पे बात करेंगे। जो लोअर ट्रेंड लाइन लगा रखी है, अगर ये ब्रेक हो जाती है तो एक सेलिंग प्रेशर आपको देखने को मिल सकता है। कल के दिन नीचे की तरफ लेवल्स रहेगा 18,305 रुपए तक के लेवल आपको देखने को नीचे की तरफ मिल सकते हैं। अगर 18,305 ब्रेक हो जाता है, ये सपोर्ट भी है प्रीवियस, ये लेवल अगर ब्रेक होके निकलता है तो एक फ्रेश सेलिंग प्रेशर मार्केट में क्रिएट हो सकता है नीचे की तरफ। वो नीचे की तरफ ले जाएगा बाजार को 18,250 और 18,220 रुपए तक के भी लेवल आपको फ्राइडे में देखने को मिल सकता है। खरीदारी कहाँ करें? खरीदारी 18,400 के ऊपर ही करें। 18,400, 410 के ऊपर अगर मार्केट सस्टेन कर जाता है 5-10 मिनट, तभी फ्रेश खरीदारी करें, तभी नई हाई एक्सपेक्टेड है मार्केट में। अदरवाइज थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर लग रहा है, ये सेलिंग प्रेशर आया, ऊपर गया, फिर सेलिंग प्रेशर आया, ऊपर गया, फिर सेलिंग प्रेशर आया, तो कुछ इस तरीके की मूवमेंट हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो मार्केट आज थोड़ा सा माइनस में बंद हुआ, तो ट्रेंड लाइन ब्रेकआउट पे आप बिकवाली करके चल सकते हैं। खरीदारी की कोई कोशिश ना करें, यहाँ पे बहुत रिस्की हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी पे। बैंक निफ्टी में भी क्या हुआ, बैंक निफ्टी में जो एक इंपॉर्टेंट रेसिस्टेंस था, एक बड़ा फॉल हमें देखने को मिला था, वहीं पे बैंक निफ्टी आज आके टच करा उस रेसिस्टेंस के आसपास आके, और एक बेयरिश कैंडल बना के एक 15 मिनट्स के चार्ट पे डाउनफॉल हमें देखने को मिला। तो ये जो एक लेवल है बहुत अच्छे रेसिस्टेंस की तरह वर्क कर रहा है, 43,640 रुपीस के आसपास, आप 640 650 बोल सकते हो। कल के लिए अगर बात करें बैंक निफ्टी में क्या हो रहा है, बैंक निफ्टी में एक head and shoulder kind of pattern बनता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। आप ध्यान से देखें, इस तरह का पैटर्न बन रहा है। अगर बैंक निफ्टी कल को इसे ब्रेक करके निकलता है, ये लाइन जो मैंने लिख रखी है 43,428 को काट के नीचे उतर जाता है, प्रॉपर ओपनिंग क्लोजिंग हो जाती है रेड कैंडल की, तो नीचे की तरफ ट्रेवल करके 43,230 रुपीस के टारगेट आपको कल फ्राइडे में देखने को मिल सकते हैं। थोड़ी बहुत शॉर्ट कवरिंग आपको 43,230 के आसपास देखने को मिल सकती है, तो फर्स्ट टारगेट की तरह वर्क करेगा अगर ये लेवल भी ब्रेक हो जाता है तो फ्रेश सेलिंग एक्सपेक्टेड है मार्केट में, जो मार्केट को ले जा सकती है forty three thousand eighty rupees और इसके भी नीचे forty two thousand nine hundred rupees के लेवल देखने को मिल सकते हैं, जो पुराना सपोर्ट भी है मार्केट का। ओवरऑल मार्केट में थोड़ी सी जैसा चार्ट चल रहा है उसको देखते हुए देखो यहाँ पे क्या हुआ, हाई बना हुआ है, हाई बना हुआ है, लोअर हाईज की फॉर्मेशन कहीं ना कहीं हो रही है, तो ओवरऑल थोड़ी सी मंदी हमें देखने को मिल सकती है। बाय कहाँ करें, बाय आप करें forty three, forty three thousand six fifty के ऊपर निकलता है तभी बाय की पोजीशन बनाई जा सकती है। टारगेट ऊपर की तरफ फोर्टी थ्री एट हंड्रेड और चौवालीस हजार रुपए के देखने को मिल सकते हैं। तो केवल इस लेवल को आप नोट कर लीजिए, इसी लेवल के ऊपर बुलिश है, अदरवाइज थोड़ा सा यहीं पे साइडवेज हो सकता है। अगर मान लो हेड एंड शोल्डर कंप्लीट नहीं होता तो इसी लेवल के बीच में ये साइडवेज हो जाएगा। तो खरीदारी का कभी कोई मौका नहीं है। जो लोग हाईली रिस्की ट्रेडर हैं, मान लो मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है तो हो सकता है थोड़ा बहुत एक बार यहाँ पे डबल टॉप बना के आ जाए, टॉप वन हो जाए, टॉप टू हो जाए कल के दिन, और फिर दोबारा इस लो को ये ब्रेक करे। ये लो ब्रेक होता है तो एक अच्छी सेलिंग प्रेशर, वो जो मैंने आपको टारगेट दिए, ये टारगेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं इंट्राडे। वीडियो पसंद आ रही है तो इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much for watching this video.